जैन दोस्तों स्वागत है आपका विजेपता एजूकेशन पालमपुर की आउनलाइन प्लैटफॉर्म पर जैसे ही हमने प्रीविएस क्लास में पढ़ा था चंद्रगुप्त मौरे के बारे में तो हमने जो पढ़ा था तो चंद्रगुप्त मौरे ने जो है अपना मतलब जो शरीर है त्यागा था सलेखना विदी के दुआरा उसके बाद उनके उत्रा अधिकारे उनके पुत्र बिंदु सार तो आज हम राज टॉपिक हो रहेगा वो बिंदु सार के पारे में रहेगा जो बिंदु सार है वो चंद्रगुप्त मौरे के बाद जो है वो उसके उत्रा अधिकारी बने थे तो इन्होंने क्या-क्या किया है तो अब हम इसके बारे में डिटेल्स में लेंगे इन्होंने की जो हमें डिटेल्स है ये तिव्ती लामबात तारानाथ और जैन Lesslor की अनुषूतियों की अनुसार जो है हम कह सकते हैं की जो चंड के थे कुए कि चंड के जो थे मौरे के जो चंड को तो मौरे थे उनके ये गुरू थे, कौन थे, गुरू थे, मगर बिंदु सार के ये कौन थे, तो बिंदु सार के ये परधान मंतरी रहे थे, बिंदु सार के समय में तक्षिला में विद्रो हुआ था, जिसे दवाने के लिए अशोक को, और साथ में उसके फ्रेंड असीम को दुनों को इंगल बतस से नामक एक आजीव वक्त था जो उनके ही दरवार में रहता था तो उसने कहा कि भीया आने वाले वक्त में जो है यनि कि भविश्य वारी कर दी कि अशोक जो है वो आने वाले वक्त में यनि कि इस समरज्य के जो है वो राजा बनेंगे ये की थी और जब के राज्यपाल थे तो ये था बिंदु सार का डिटेल साथ में ही अब आगे हम चलेंगे कि अशोक के बारे में देखेंगे साथ में अशोक ने क्या किया चंद गुबत मौरे का जो महानतम शासक क्योंकि बिंदु सार का जादा नहीं है तो इसी वज़े से मैंने उसका इतना ही डिटेल्स ली थी और जो अशोक है वो मौरेस मराजे का जो है महानतम राजा बने है इन्होंने जो सिहली की अनुशृती है उनकी अनुशार अशोक ने अपने 99 भाईयों की हत्या की थी और फिर उसने संघासन जो है संभाला था अशोक की माता का नाम जो था वो शुब ध्रांगी था अशोक ने जो है कई बार कंपिटिटी में पूछा गया है कश्मीर में शिरी नगर किसने बसाया शिरी नगर शहर किसने बसाया या नगर किसने बसाया तो अशोक ने बसाया था अशोक ने अपने रज अभिशेक के आठवे वर्ष में 261 इसापूर्व कलिंग पर आकर्वन कर दिया था और उस वक्त वहां के जो राजा थे या शासक थे वो नंद राज थे और उन्हें प्राजित कर विजय प्राप्त की थी most important रहता है कि कलिंग का युद कब हुआ तो कलिंग का युद जो है 261 इसापूर्व हुआ था जो कि अशोक ने आकर्वन किया था नंद राज पर और विजय प्राप्त की थी कलिंग के इस वियपक नरसहार यानि के उन्होंने देखा कि बहुत ज्यादा प्रास्दी हुई है बहुत ज्यादा मितलब लाशों के भंडार देखे तो उनका दिल जो है वो पसीज गया इस कारण उन्होंने क्या किया कि इसके पढ़्डाम में उन्होंने जो है बौध धरम को अपना लिया था और उन्होंने बौध धरम अपनाया और उन्होंने अपने ही कारेकार में सांची के स्थूब जो कि भारत के मध्य परदेश में स्थित हैं इनका निर्मान करवाया था आगे इन्होंने अपने बच्चे जो इनके बच्चे थे एक लड़का था एक लड़की थी तो दोनों को भी बहुत धरम की अनुशूतियों को यानि कि बोला कि भीया महिंदर बेटा महिंदर और संग मित्रा को कि आप दोनों जो हैं बहुत धरम का प्रचार करो उन्हें प्रचार करने के लिए कहां भेजा था तो श्रिलंका मैं भेजा था प्रचार करने के लिए तो अशोक के एक बेटा था और एक बेटी थी याद रखीगा उपगुप्त नाम के बोध भिक्षू से जो है अशोक ने जो है उन्होंने बौधरम की जो है दिक्षा ले थी अशोक के अभिलेख को पढ़ने के लिए हमने जो है कोशिशें बहुत की 1835 में पहली बार सफलता प्राप की थी जेम्स प्रेपस और मोरेवश का जो अंतिम शासक था वो वरिद्रत था वरिद्रत जो है वो मोरेवश का अंतिम शासक रहा और उसकी हत्यय जो है उसके सेनपती ने कर दी उसका नाम था पुष्यमितर शुग और इन्होंने जो है एक सो पच्यासी इस्वी में जो है मग्द राजे पर जो है वो शुंग वंश की यानि कि पुश्यमित्र शुंग ने जो है शुंग वंश की जो है वो नीव बना डाली यानि कि नीव रखे तो इसके आगे हम चलेंगे क्योंकि हमारे continuous रहेगा तो मैं आपको बता दू इसके बाद जैसे शुंग वंश के नईव रखी पुष्यमित्र शुंग ने तो आप ये याद रखिएगा कि 185 इस्वी में उन्होंने बृद्रत को हत्या कही थी तो ये सेनापती थे तो इन सेनापती ने जो है हत्या कर अपना वंश आगे चलाया तो शुंग वंश का अंतिम कारे काल जो है वो 73 काल इसा पूरवरा था जो कि शुंग वंश लगबग 112 वर्ष तक यानि कि मगद पर जो है यानि कि मौरे काल के बाद जो है ये शुंग वंश आया था और शुंग वंश के अंतिम जो राजा थे या शासक थे वो देव भूती थे तो मौरे काल मौरे काल के बाद शुंग वंश स्थापित हुआ था तो पुशमित शुंग जो थे वो इनके सेना पती थे ब्रिद्रत की हक्तिया कर शुंग वंश की स्थापना की थी मगर एक बात इसमें common यह है कि या मतलब important है यह जो थे शुंग यह ब्रहामन धरम के उपासक और साथ में सरक्षक दोनों थे उनकी उपासना भी करते हैं पुजा भी करते थे याई पतंजली के महाभाषय में हमें मिला है कि पतंजली उस वक्त जो है वो इनके अश्मेग यग में पुरोहित रहे हैं अश्मेग यग में पुरोहित का काम किया है शुंग शास्कों की जो राजधानी थी वो वदीशा थी, क्या थी, वदीशा जो है शुंग शास्कों की राजधानी थी, पुश्यमित शुंग ने अशोक द्वारा निर्मित चुरासी हजार स्टूपों को नश्ट कर दिया था, फिर बाद में उन्होंने जो है इन्हें, यह यहने कि मरहुत स्टूप तथा सांची के स्टूप का पुन्ह निर्माण करवाया था, मगर कभी कोई किसी की हत्या करके अगर बैठता है तो वो सुखी नहीं रहता, ठीक है, तो इसकी भी जो है आगे आने वाले वक्त में देखिए, हत्या कर दी गई थी, शुंग वंश का अंतिम शासक जो थे वो देव होती थे, जिनकी उनके आमाते वासुदेव ने तिहत्तर इसापूर जो है उनकी हत्या कर दी और कणा वंश की जो है नीव डाल दी, इसलिए कहते हैं कि जब भी अगर आपका मन साफ होना, तो आपको सभी साफ मिलेंगे, अगर आप खुद मतलब गलत कारे करके अगर आपने कुछ चीज हासल की है, तो आपको हटाने वाला व्यक्ति भी वो उसी रास्ते से चलेगा, तो ये था हमारा अभी तक का टॉपिक, अब नेक्स टॉपिक हम शुरू करेंगे, वो है करणा वंश, जो की वासुदे द्वारा जो मेंट खरीगा, अब तक के लिए जय हिंद, जय भारत!